क्यों समुदायों पर किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? क्योंकि दोस्त ऐसा होता है ना कि अभी आप देखते होंगे एक वर्ग ऐसा होता है जो किन्नर को देख करके शायद हंसता है, जो किन्नर को देख करके शायद ताली बजाता है। दरअसल में जब हम सबका जन्म होता है तो आप में से जो लड़के हैं शायद तुम लड़की होते, आप में से शायद जो लड़की हैं शायद तुम लड़के होते। तो हम सब जो बने हैं वो प्रकृति की देन है, उसमें किसी व्यक्ति की वो अपनी खुद की गलती नहीं है कि उसकी खुद की गलती है। तो एक ऐसा समुदाय है जो संघर्ष उसको नहीं करना चाहिए, आज के समय में भी उसको वो संघर्ष करना पड़ रहा है अपनी पहचान के लिए। ऐसे ही समुदाय को हम बोलते हैं आपका L G B T Q। क्या बोलते हैं? अब दरअसल में हम कहते हैं कि भैया हमको तो जो आपका अपोजिट जेंडर है वही पसंद है, विपरीत लिंगी पसंद आते हैं। प्रकृति का नियम है कि भाई विपरीत लिंगी या कि मतलब महिला को पुरुष पसंद आएंगे और पुरुष को महिला पसंद आएंगी। लेकिन ये नियम क्या सच में कहीं आपके द्वारा बनाया गया या पीछे से आया? पीछे से आया का मतलब कि पहले से प्रकृति द्वारा ये चलता आया, तो उसीलिए हम उस पक्ष में होते हैं और हमको लगता है कि शायद सिर्फ यही एक नियम मान्य है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक समुदाय जो संघर्ष कर रहा है वो है एल। एल फोर क्या है साथी बताएंगे? एल फोर है लेस्बियन। लेस्बियन का मतलब होता है कि ऐसी लड़कियां जिनको लड़कियां पसंद आती हैं, ठीक है, वो उनके साथ ही संबंध स्थापित करना चाहते हैं। जी फोर गे, ये ऐसे होते हैं कि जिनको पुरुष होके पुरुष पसंद आते हैं। बी फोर है साथी बाइसेक्सुअल। बाइसेक्सुअल का मतलब है जो शारीरिक संबंधों के लिए आपका स्त्री और पुरुष किसी का भी चुनाव कर लेते हैं। एक होते हैं साथी ट्रांसजेंडर। क्या होते हैं? टी फोर क्या है? ट्रांसजेंडर। और ट्रांसजेंडर वो होते हैं जिनका साथी क्या बोलेंगे, आ, जैसे कि वो दिखने में तो लड़के की तरह होते हैं, लेकिन जब बचपन में होते हैं तो लगता लड़का है, लेकिन धीरे धीरे बड़े होते उसके जो गुण विकसित हो जाते हैं वो लड़की के जैसे हो जाते हैं। बचपन में लड़की के जैसे और फिर लड़के के जैसा हो जाता है। और क्वीयर इन सब से अलग है। क्वीयर का मतलब है कि जो इन सब में से किसी को भी ना माने, वो कहते हैं ना हम लेस्बियन, ना हम गे, ना हम ट्रांसजेंडर, ना साथी हम आपका वो क्या बोलेंगे, ना हम आपका बाइसेक्सुअल है। उस सब की प्रणाली क्या है, उस सब की प्रणाली क्या है, वो क्वीयर है। तो क्या बोलेंगे, इसके लिए भारत ने समुदाय बनाया और उसके साथ ही जो आपका अध्यक्ष बने हैं वो राजीव गौबा हैं। क्या बोलेंगे? राजीव गौबा हैं। आगे आएंगे।